Hello friends, recently Lamberta company ने यहाँ एनाउंस किया है कि यहाँ company launch करने जा रही है अपने दो नए scooters और यहाँ new upcoming scooters के नाम होंगे Lamberta G350 और Lamberta X300 और यहाँ दोनों ही scooters में हमें classic design देखने को मिलेगी और यहाँ दोनों scooter fully futuristic scooter होने वाले हैं और दोनों ही scooters में हमें Lamberta company की basic design से देखने को मिलेगी जैसे कि इन scooters के front में होर नकास्ट finish देखने को मिलेगी और इन दोनों scooters में हमें design और looking के साथ साथ काफी सारे modern features भी देखने को मिल जाएंगे जैसे कि disc brake, ABS system, sophisticated suspensions, LED lighting और भी काफी सारी चीज़े देखने को मिलेगी और बात करते हैं इस company के पहले scooter की मतलब की Lamberta G350 की और यह scooter classic retro look के साथ market में launch होने वाली है और इस scooter में हमें 330cc का single cylinder four valve petrol engine देखने को मिलेगा और जिसका peak output power है 27 bhp का और उसके साथ ही 27 newton meter का peak output torque प्रड्यूस करता है और इस scooter में हमें 9.5 liter का fuel tank देखने को मिलेगा और इस scooter का overall weight है 173 kg का और इसमें हमें 12 inch के wheels देखने को मिलेंगे जो की आते हैं new design के साथ और इसके front section में all around headlight देखने को मिलेगे और इसके कुछ basic features की बात करें तो इसमें हमें USB charging port देखने को मिलेगा जिससे हम अपने mobile और electronic devices को charge कर सकते हैं और सभी basic features देखने को मिलेंगे और उसके साथ ही यह scooter 3 sets और different color के साथ market में launch होने वाली है और Lamborghini company के दूसरे scooter की बात करें जो की है Lamborghini X300 तो यह scooter classic look और futuristic features के साथ market में launch होने वाली है और इस scooter में हमें 275 cc का single cylinder 4 valve of petrol engine देखने को मिलेगा जो की peak output power generate करता है 25 bhp का और उसके साथ ही 24.5 newton meter का peak output torque प्रेड्यूस करता है और इस scooter में हमें 7 liter का fuel tank देखने को मिलेगा और इसका overall weight है 165 kg का और इस scooter में भी same 12 inch की wheels देखने को मिलेगे with new design और उसके साथ ही इस scooters में हमें massive squad LED tell light और LED indicators भी देखने को मिलेगे और दोनों ही scooter के front में हमें branding देखने को मिलेगे और इस scooter में 4 futuristic setting देखने को मिलेगे और इस seat के color हम लोग को देखने को मिलेगे और इसके wheels में green and black setting देखने को मिलेगे और finally अगर हम लोग बात करते हैं इन दोनों ही scooter के launching की इंडिया में तो इन दोनों scooter की launching इंडिया में अभी हो पाना मुस्किल है क्यूंकि इसका जो price range है काफी ज़्यादा होने वाला है और इसकी engine specification भी काफी ज़्यादा देखने को मिल रही है जिस वज़े चे इन दोनों scooter का price काफी ज़्यादा होने वाला है पर सायद Lamberetta company इन दोनों scooter को future में launch कर सकती है तो दोस्तों अगर information अच्छे लोगे तो वीडियो को लाइक करें साथ में हमारे चनल को subscribe परें So thank you for watching